पाथियों बीते बर्षों में हमने दिखाया है कि जब इच्छा शक्ति हो तो बड़ी से बड़ी चुनोती को भी चुनोती दी जा सकती है जैसे मैं आपसे गन्ना कॉपरेटिव्स की बात करूंगा एक समय था जब किसानों को गन्ने की किमत भी कम मिलती थी और पैसा भी कई कई सालों तक फसा रहता था गन्ने का उत्पादन ज्यादा हो जाए तो भी किसान दिक्कत में और गन्ने का उत्पादन कम हो तो भी किसान की परेशानी बढ़ती थी ऐसे में गन्ना किसानों का कोपरेटिव्स पर भरोजा ही समाप्त हो रहा था हमने इस समस्या के स्थाई समाधान पर फोकस किया हमने गन्ना किसानों के पुराने बुकतान को चुकाने के लिए चीनी मिलों को बीस हजार करोड रुप्य का पैकेज दिया हमने गन्ने से इथेनोल बनाने और पैट्रोल में इथेनोल की ब्लैंडिंग पर जोर दिया आप कल्पना कर सकते हैं बीते नव साल में सत्तर हजार करोड रुप्य का इथेनोल चीनी मिलों से खरीदा गया है सेवेंटी थाउजन इससे चीनी मिलों को गन्ना किसानों को समय पर भुगतान करने में मदद मिली है पहले गन्ने के जादा दाम देने वाले पर जो टैक्स लगा करता था उसे भी हमारी सरकार ने खत्म कर दिया है टैक्स से जुड़ी जो दसों को पुरीनी सनमस्य थी उसे भी हमने सुल जाया है इस बज़ेट में भी दस हजार करोड रुपी की विशेश मदद सहकारी चीनी मिलों को पूराना क्लेम सैटल करने के लिए दी गई है कि यह सारे प्रयास कि सुगर कैन सेक्टर में स्थाई बढ़लाव ला रहे हैं इस सेक्टर की कोपरेटरी इसको मजबूत कर रहे है